आप सभी श्रोता बंधों को मेरा प्यार भरा नमस्कार साफ दमक्ती हुई सुन्दर्त वचा कौन नहीं चाहता है लेकिन दाग धब्बे सुन्दर्ता में बाधक है फिर चाहे वो धूप की वजह से, टैनिंग की वजह से या बरसों पुराना चोट का निशान हो कुछ दाग काफी जिद्धी होते हैं और ये कई कोशिशें करने के बाद भी नहीं जाते हैं परन्तु घरेलू नुस्खों से आप इन धब्बों से न सिर्फ छुटकारा पा सकती हैं बलकि आपकी स्कीन भी ग्लोइंग हो जाएगी चेहरे के दाग धब्बे आपकी खुबसूरती को जैसे कहीं छुपा देते हैं चेहरे के बदसूरत दागों को हटाना हर लड़की की चाहत होती है या लड़के की दाग धब्बों से निशात पाने का पहला अश्टेफ है की जैसे ही आप उन्हें देखें इनका इलाज शुरू कर दें मुहासों को बिलकुल ना नोचे और ब्लेक हैट्स या वाइट हैट्स को जबरजस्ती निकालने की कोशिश ना करें माइड फेस वाश से चेहरा नियमित रूप से धोएं और हपते में एक बार हलका एक्सफोलियेशन करें धूप में ज्यादा समय ना रहें अगर आपको धूप में जाना पड़े तो हाई SPF का सनी स्क्रीन जरूर इस्तेमाल करें इससे आप पिगमेंटेशन और दाग धबों से बच सकते हैं सोने से पहले अपना मेक अप उतार कर फेश वोस करना नहीं भूलना चाहिए फिर कैलामाइन लोशन लगा लेना चाहिए आई अब कुछे खम उपायों के बारे में जानते हैं कि कैसे फेश को ग्लूइंग बनाए रख सकते हैं सबसे पहले निम्बू का रस निम्बू के रस में सिट्रिक एसीड की मातरा अधिक होती है यहीं स्कीन को एक्सफोलियेट करने के साथ साथ एक्स्ट्रा ओयल भी हटाता है और मुहां से पैदा करने वाले वैक्टिरिया को भी खत्म करता है निम्बू पानी में एक टी स्पून शहद मिलाकर पीने से आपको दमक्ती तवचा मिल सकती है निम्बू के रस को कॉटन की मदद से स्कीन पर लगाएं निम्बू में एसीड अधिक मातरा में होता है तो ख्याल रखें कि इसे स्कीन पर 10-15 मिनट से ज़्यादा देर ना रहने दें ऐसा करने से स्कीन में इरिटेशन हो सकती है फिर चेहरा ठंडे पानी से धोलें एक बाल्टी गुनगुने पानी में दो निम्बू का रस मिला कर कुछ महिने तक नहाने से त्वचा का रंग निखरने लगता है इसके बाद टमाटर का पल्प भी लवदायक होता है टमाटर में विटामिन सी और एंटि ओक्सिडेंट्स भरपूर मातरा में होते हैं इसलिए यह ग्लोइंग स्कीन के लिए बेहद मुफीद है टमाटर और दूध मिलाकर लगाने से क्लींजर का काम करता है यह क्लींजर ना सिर्फ त्वचा से तील निकालता है बलकि इससे डेड़ी स्कीन सेल्स भी हट जाती है इससे चेहरे के निशान भी दूर होते हैं और साथ ही रूप भी निखरता है हेल्दी स्कीन पाने के लिए ताजे टमाटर को नियमित रूप से अपनी डाइट में शामिल करें टमाटर के पल्प से अपनी स्कीन पर अच्छी तरह मसाज करें और 15-20 मिनट के लिए छोड़ दें फिर इसे ठंडे पानी से धोलें इससे न सिर्फ स्कीन साफ होती है बलकि बड़े पोस भी कम होते हैं बंध होते हैं मुहां से दूर करने के अलावा यह सन टैन से भी छोटका दिलाने में मददगार होता है इसके अलावा आप चंदन और गुलाब जल के मिश्रण से भी अपनी स्कीन को हेल्दी और गुलोइंग बनाए रख सकते हैं गोरी रंगत देने वाला चंदन और गुलाब जल दूनों ही दाग धब्बों से छुटकारा दिलाने और स्कीन को रेडियंट बनाने में बेहद असरदार हैं ये एलर्जी और पिमपल ही दूर करते हैं दोनों को साथ में इस्तेमाल करने से आपको चमतकारी नतीजे मिलते हैं चंदन पाउडर और गुलाब जल को समान मातरा में लें और फाइन पेस्ट बना लें इस पेस्ट को चेहरे और गर्दन में अच्छी तरह से लगाएं जब यह सूखने लगे तो इसे धोलें ऐसा नियमित रूप से करने से आपको फ्लोलेस इसकीन मिल सकती है इसके अलावा आप मेथी के पत्ते का भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आप डार्क स्पोट या मुहासों के निशान से छुटक यह पीने में टेस्टी है और इसकीन की अच्छी दोस्त भी है मेथी के पत्तों को पानी के साथ अच्छे से मैश करके इनका पेश्ट बना लें इस पेश्ट को अपने पूरे चेहरे पर अच्छी तरह लगाएं और 20-30 मिनट के लिए छोड़ दें जब यह पेश्ट पूरी स्कीन के लिए बहुत गुनकारी होते हैं इनका मेली स्कीन को बेहतरीन फायदे देता है पका हुआ केला खाने में अच्छा नहीं लगता लेकिन आप इससे मोस्चराइजिंग फेस पैक बना सकते हैं यह तवचा से मृत्त को शिकाओं को हटाने में मदद करता है और नमी प का रस मिला लीजिए इसमें दो भूंद ओलिव ओयल की डाल लीजिए और अच्छे से मिलाइए इस पेश्ट को चेहरे पर अच्छी तरह लगाईए और सुखने के बाद ठंडे पानी से धो लीजिए आपको लाव होगा इसके अलावा चावल का आटा केसर खल्दी शहद ग पताया हुआ है तो अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महतोपून जानकारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार